दोस्तों, बिहार एसआई सब इंस्पेक्टर यानी बिहार पुलिस दरोगा का जो है ऑनलाइन शुरू कर दिया गया है। कैसे आपको फॉर्म को भरना है Step by step मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। 1275 पदों पर जो है बिहार दरोगा यानी पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकल के आ चुकी है। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ है तो आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए फ्रेंड जानते हैं Step by step कैसे आपको फॉर्म को भरना है। ये इसका ऑनलाइन का पोर्टल है जहां से आपको फॉर्म को भरना है। पहले स्टेप में आपको फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन करना है और पेमेंट जमा करना है, फिर आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म है और लास्ट में आपको प्रिंट आउट मिलेगा। यहां से एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। इस वेबसाइट पे कैसे आना है तो इसके लिए मैंने आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, या D S helping forever dot com की वेबसाइट से भी आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। चलिए सबसे पहले आपको रजिस्टर एंड मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो है इंस्ट्रक्शन खुलेगा। इंस्ट्रक्शन को आप अच्छे से एक बार पढ़ लेंगे। यहाँ पे आपको और आएंगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन फी भी दिया हुआ है कि आपका एप्लीकेशन फी कितना रुपए लगने वाला है। और नीचे आएंगे तो यहाँ डिक्लेरेशन करना होगा। यहाँ पे आपको process to registration and payment पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना फुल नेम लिखना है। मान लीजिए आपका नाम दीपक है तो आप सिर्फ दीपक यहाँ लिख देंगे, ठीक है ना, कुमार वगैरह नहीं है तो छोड़ देंगे। अगर मान लीजिए दीपक कुमार है, दीपक और यहाँ लास्ट में कुमार लिख देंगे। तो ऐसे आपको लिखना है फर्स्ट, मिडिल और लास्ट नेम यूज करके ऐसे आपको जो है अपना नाम को यूज करना है, मतलब लिखना है फर्स्ट, मिडिल, लास्ट। इसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी बताना है, इंडियन रहेगा। अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ ईमेल एड्रेस लिखेंगे। ये पूछ रहा है कि क्या आप बिहार के निवासी हैं, अगर हैं तो हाँ करेंगे। और अपना कैटेगरी चूज करेंगे, जनरल है या ईडब्ल्यूएस है। अगर आप ईडब्ल्यूएस रहेंगे तो यहाँ पे बोल रहा है कि you have to select, you have selected EWS category, please make sure submit relevant category at the time of documents verification. मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जो कैटेगरी का डॉक्यूमेंट्स लगता है वो आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन समय में देना पड़ेगा। तो ये बस आपको डिक्लेरेशन कर लेना है। जैसे बीसी ईबीसी से आप हैं, एस सी एस टी से हैं, तो ये डॉक्यूमेंट्स आप बनवा लीजिएगा। ये सब आपको जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के समय में लगेगा, मतलब जाति सर्टिफिकेट, ठीक है ना। तो इस तरह से आप जो है यहाँ पे चॉइस करेंगे तो यहाँ पे ये नोट में आएगा। यहाँ जेंडर बताना है, मेल फीमेल। यहाँ डेट ऑफ बर्थ आपको चूज कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पूछ रहा है कि आप जो है बिहार गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, अगर हैं तो हाँ करिए। और अपना फर्स्ट ज्वाइनिंग डेट यहाँ पे बता देंगे, नहीं है तो आप इसे नो करेंगे, ये डिसेबल हो जाएगा। एक्स सर्विसमैन है तो यस करेंगे और अपना जो है PPO number, date of joining, date of retirement वगैरह बताएंगे। नहीं है तो आप इसे नो कर देंगे, डीबी डिसेबल हो जाएगा। अगर आप बिहार के निवासी नहीं है तो आप इसे नो करेंगे। अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं, तो उनका यहाँ कैटेगरी ऑटोमेटिक जनरल हो जाएगा और वो जनरल के तौर पे जाने जाएंगे, भले वो किसी भी कैटेगरी से हो, तो उनका यहाँ पे कैटेगरी जनरल हो जाएगा। बाकी ये जानकारी इस तरह से भरेंगे और यहाँ प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करते ही यहाँ पे आपकी जानकारी जो है शो हो जाता है। आप जानकारी को वेरीफाई करेंगे कि जो भी आपने जानकारी दिया सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो यहाँ एडिट करने का ऑप्शन एडिट करिएगा, नहीं गलती है तो यहाँ डिक्लेयर करेंगे, इस कैप्चा कोड को भरेंगे। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फी भी शो होगा कि आपका एप्लीकेशन फी कितना जो है पे करना है। अब यहाँ पे आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, मेक पेमेंट पे क्लिक करनी है। मेक पेमेंट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपका जो है इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको कार्ड का ऑप्शन है, internet banking, UPI, wallet, SBI, branch payment. तो यहाँ पे तमाम ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। जिस भी पेमेंट गेटवे से पेमेंट जमा करना चाहते हैं उसको आप चॉइस करेंगे, उसकी जानकारी को फिल करेंगे और आप पे कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे जो है एक पेमेंट यहाँ पे कर लेता हूँ। चलिए हम यहाँ पे पेमेंट को जमा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे जो है कार्ड के द्वारा यहाँ पे जो है मैंने पेमेंट किया हुआ है। यहाँ पे हम ओटीपी को वेरीफाई कर रहे हैं, कंफर्म करते हैं। ओटीपी मेरा आ चुका है, कंफर्म कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स पेमेंट करते ही मेरा इस प्रकार से देखिए जो है रजिस्ट्रेशन आईडी मिल चुका है। हम इस रजिस्ट्रेशन आईडी को नोट कर लेंगे और यहाँ पे आपको यहाँ एक बटन मिलता है process to fill application form, आप इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बोल रहा है कि प्रिंट द पेमेंट रिसिप्ट, तो आप यहाँ पे क्लिक करके पेमेंट रिसिप्ट को भी प्रिंट जरूर रख लेंगे, आगे फ्यूचर में काम आ सकता है। आप इसको क्लिक करिए और आप जो इसे डाउनलोड कर लीजिए। चलिए यहाँ करते हैं fill to application form. Fill to application form पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे अगेन गाइडलाइंस खुल जाएगा, गाइडलाइंस को पढ़ेंगे अच्छे से और यहाँ नीचे आना है। यहाँ पे सभी गाइडलाइंस दिया हुआ है, यहाँ टिक करेंगे और यहाँ पे process to fill application form पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपकी जो जानकारी है यहाँ ऊपर में शो होता है। यहाँ पे आपको पोस्ट का चॉइस करना है, तो यहाँ पे सब इंस्पेक्टर एक ही पोस्ट आएगा। यहाँ पे अपना फादर्स नेम लिखेंगे, यहाँ पे मदर्स नेम लिखेंगे। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस बताना है, मैरिड है कि अनमैरिड है। यहाँ पे आपको एक आईडी कार्ड का चॉइस करने से Aadhaar card, voter ID card, PAN card, passport, driving licence या राशन कार्ड या बर्थ सर्टिफिकेट, इसमें से कोई भी आईडी प्रूफ आप चूज करेंगे और जो भी आईडी प्रूफ आप चूज करेंगे उसकी संख्या जो होती है यहाँ लिख देंगे। मान लीजिए आप पैन कार्ड चूज करेंगे तो पैन संख्या लिख देंगे, वोटर आईडी कार्ड चूज करेंगे वोटर आईडी संख्या लिखेंगे, पासपोर्ट चूज करेंगे पासपोर्ट नंबर लिखेंगे, ड्राइविंग लाइसेंस चूज करेंगे तो डीएल संख्या लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये लिखना है आइडेंटिटी कार्ड में। अब यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, आइडेंटिफिकेशन मार्क्स का मतलब ये होता है कि बॉडी में कोई पहचान आप बतानी है, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, जला का निशान, जो भी बॉडी में पहचान है उसको आप अंग्रेजी में यहाँ लिखेंगे। जैसे मान लीजिए तिल का निशान है आपके सर पे तो अमोल ऑन हेड ऐसे आपको लिखना है, या फिंगर में है तो a mole on left side finger या लेफ्ट हैंड, जो भी है उस तरह से आपको बताना है। वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर है तो यस करेंगे और उसका जो है बताएंगे पोता पोती नतनी क्या है और उसका सर्टिफिकेट नंबर और कब इशू करवाए हैं, ये आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। नहीं है तो आप इसे नो कर देंगे। यहाँ पे अपना जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरना है। तो यहाँ पे देखिए आपको मैट्रिक की जानकारी भरना है। मैट्रिक का जो है बोर्ड का नाम लिखेंगे तो बीएससीबी बोर्ड, बिहार बोर्ड से है तो बीएससीबी बोर्ड लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको पासिंग सर्टिफिकेट नंबर लिखना है, तो सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आपका सर्टिफिकेट नंबर होता है। आप जब सर्टिफिकेट लिखवाए होंगे तो आपको जो है जरूर होगा, उस पर आप देखेंगे साइड में लिखा रहता है या ऊपर में भी लिखा रहता है, वो सर्टिफिकेट नंबर यहाँ लिख देंगे। इसको सर्टिफिकेट इशू डेट, कब वो सर्टिफिकेट इशू हुआ है यहाँ से आप जो है बता देंगे। देखिए यहाँ पे मार्कशीट नहीं मांग रहा है, यहाँ मांग रहा है सर्टिफिकेट। आप सबको पता है कि मार्कशीट अलग होता है, सर्टिफिकेट अलग होता है। तो मार्कशीट की जानकारी यहाँ पे नहीं देनी है, आपको सर्टिफिकेट की जानकारी देनी है, जिसको हम लोग सनद भी बोलते हैं एक तरह से। प्रोविजनल सर्टिफिकेट एक आता है और बाद में एक साल बाद जो है ओरिजिनल सर्टिफिकेट आता है। तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग जानकारी भरेंगे। यहाँ पे आपको पासिंग सर्टिफिकेट नंबर और उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट इशू डेट, आपको यहाँ पे बता देना है। फिर ग्रेजुएशन की जानकारी यहाँ पे मांग रहे हैं तो ग्रेजुएशन का यूनिवर्सिटी का नाम आपको लिखना है। यहाँ पे पासिंग सर्टिफिकेट नंबर, तो ग्रेजुएशन का आपने सर्टिफिकेट जरूर जो है मंगवाया होगा तो वो पासिंग सर्टिफिकेट नंबर यहाँ लिख देंगे जो भी होगा। और यहाँ पे सर्टिफिकेट इशू डेट, कब वो सर्टिफिकेट इशू हुआ है उसकी यहाँ पे जो है डेट मंथ ईयर चूज कर लेंगे। तो इस तरह से भरना। अगर आपने पीजी किया हुआ है तो पीजी की जानकारी भर सकते हैं, पीजी नहीं किए हैं तो आप इसे छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे एक चीज विशेष ध्यान देंगे, यहाँ पे जो पासिंग ईयर है वो यहाँ पे तो आएगा दिसंबर नवंबर अक्टूबर तमाम ऑप्शन आ रहे हैं, बट यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट में दिया गया है कि अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता दिनांक 1 अगस्त 2023 तक किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होना जो है चाहिए। तो यहाँ पे 1 अगस्त 2023 के बाद का रहेगा तो हो सकता है कि आगे चल के आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, ध्यान रहे, समझ रहे हैं। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में आपको छांट दिया जाए, Admit Card तो आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन डॉक्यूमेंट्स में छांट जाएंगे आप। तो इसलिए यहाँ पे 1 अगस्त 2023 के बाद आपका क्वालिफिकेशन पास आउट है आप ग्रेजुएशन, तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं है, ठीक है ना। तो इस चीज को ध्यान देंगे। तो यहाँ पे पासिंग ईयर 1 अगस्त के पहले का होना चाहिए, 1 अगस्त 2023 के पहले का। अब यहाँ पे आपको एड्रेस लिखना है, एड्रेस में अपना यहाँ पे परमानेंट एड्रेस लिखेंगे। यहाँ पे अपना जो भी है एड्रेस, फ्लैट या हाउस नंबर जो भी है यहाँ लिखेंगे, स्ट्रीट मोहल्ला, यहाँ विलेज, यहाँ नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस, यहाँ राज्य चूज करेंगे, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, यहाँ पिन कोड लिखेंगे। यहाँ पूछ रहा है कोरस्पोंडेंस एड्रेस, तो ये परमानेंट एड्रेस मांग रहा है, यहाँ कोरस्पोंडेंस मतलब पत्राचार का पता। अगर ये दोनों सेम है इसको टिक करेंगे, इधर वाला इधर कॉपी हो जाता है, अलग अलग है तो दोनों अलग अलग मैनुअली आप लिखेंगे। यहाँ पे डिक्लेरेशन करना है क्रिमिनल केसेस के बारे में, क्या आपको कभी यूपीएससी SSC के द्वारा जो है डिबार्डेड यानी निष्कासित किया गया है, यस नो में बताना है। आपके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल प्रोसीडिंग हुआ है उसके बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पे क्रिमिनल केसेस के बारे में पूछ रहा है। आपके अगेंस्ट कोई जो है क्रिमिनल केसेस एफआईआर वगैरह रजिस्टर्ड हुआ है, यस नो में बताना है। वेदर एनी क्रिमिनल कंप्लेन, आपके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल कंप्लेन है या एफआईआर है पेंडिंग है वो सब कोर्ट के द्वारा, यस नो में बताना है। Have you been ever arrested, का कभी आपको अरेस्ट किया गया है in any criminal cases, yes no में आपको यहाँ पे बताना है, पढ़ना है अच्छे से और उसके बाद आप यस नो में बता देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है, यहाँ पे आपको इंग्लिश signature अपलोड करनी है, यहाँ पे हिंदी signature अपलोड करनी है। एक चीज विशेष ध्यान देंगे, फोटोग्राफ का यहाँ पे स्पेशल गाइडलाइंस है, मैं आपको दिखाता हूँ। फोटोग्राफ इन्होंने नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, हालांकि यहाँ पे ये लोग बता रहे हैं ऐसे फोटोग्राफ होना चाहिए, देख रहे हैं ना ये दोनों जो टिक साइन है ये ऐसा फोटोग्राफ, लेकिन यहाँ पे जो है इन्होंने एक स्पेशल नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि फोटोग्राफ किस प्रकार से होना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ, पेज नंबर 12 पे और 13 पे जानकारी दिया हुआ है कि आवेदक का फोटोग्राफ रंगीन एवं 2 माह के अंदर खींचा हुआ होना चाहिए, जिसका बैकग्राउंड सफेद हो, मतलब सफेद बैकग्राउंड का जो है फोटोग्राफ आपको यहाँ पे अटैच करना है। 15 से 25 केबी के बीच जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। हिंदी अंग्रेजी signature आपको काली या नीली स्याही से अलग अलग आपको अटैच करना है। तो यहाँ पे फोटो का स्पेशल गाइडलाइंस है, आप इसी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग जो है आप यहाँ पे क्या करेंगे देंगे, क्योंकि ये नोटिफिकेशन है, पूरे पब्लिकली ये शेयर किया गया है, इस पे ध्यान नहीं देंगे। यहाँ पे हालांकि दिया हुआ इस तरह से सही है, तो ये गाइडलाइंस यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए हम इसे जो है फोटोग्राफ को यहाँ पे अटैच करते हैं और यहाँ पे भी आपको सारा जानकारी दिया हुआ है, फोटोग्राफ से रिलेटेड जानकारी जो भी है, साइज वगैरह भी। तो आप फोटो को चूज करेंगे, फोटो यहाँ शो हो जाएगा। signature को चूज करेंगे, signature शो हो जाएगा। इस तरह से आप signature फोटो चूज कर लेंगे और यहाँ पे आपको process करना है। जानकारी लिख के जैसे आप सबमिट करेंगे, यहाँ पे प्रीव्यू एंड कंफर्मेशन पेज आएगा। मतलब ये कि आप एक बार जानकारी को अच्छे से वेरीफाई कर लीजिए कि जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दिया है सब चीज सही है, आपने जो भी दिया वो गलत तो नहीं है कहीं। अगर गलत है तो आप यहाँ एडिट डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, एडिट डिटेल्स पे क्लिक करके एडिट करिएगा। नहीं गलत है तो इसको डिक्लेयर करना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ भरना है और सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है। यहाँ प्रिंट का ऑप्शन आ जाता है, आप इस प्रिंट पे क्लिक करेंगे और आप प्रिंट आउट निकाल के हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। ये था फ्रेंड्स कंप्लीट process कि किस प्रकार से आपको जो है बिहार दरोगा एसआई का फॉर्म को भरना है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे सिर्फ आप अपनी इंफॉर्मेशन को देकर जो है फॉर्म को सबमिट कर देंगे। फोटो signature ही अपलोड करना है सिर्फ। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।